Hello everyone, welcome to Babu Silai Center. आज की वीडियो में हम एक western dress बनाना सीखेंगे जो कि बहुत ही इजीली बन भी जाती है और इसका लुक भी बहुत अच्छा आता है। जिस नाप से हम ये ड्रेस बनाएंगे वो नाप आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है जिसमें कि मैंने अस्तर तीन मीटर लिया है और तीन मीटर ही मैंने ये मेन फैब्रिक लिया है जो कि वेलवेट का फैब्रिक है। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि वेलवेट कपड़ा जो होता है वो मोटा होता है, तो इसमें आपको पूरी ड्रेस में अस्तर देने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पूरी ड्रेस में ये अस्तर लगाऊंगी, इसलिए मैंने ये तीन मीटर लिया है। आप चाहें तो एक मीटर ही लीजिएगा, जिससे कि आप इसे सिर्फ अपर पोर्शन, जैसे कि मैं ड्रेस को अपने दो पार्ट में डिवाइड करने वाली हूँ, अपर और लोअर पोर्शन। तो अपर पोर्शन से मेरा मतलब है कंधे से लेके कमर तक का एरिया, तो उस पोर्शन में आप सिर्फ अस्तर लगा सकते हैं और नीचे का जो हमारा लोअर पोर्शन होगा कमर से लेके हमारी फुल लेंथ तक का एरिया, वहाँ पे अस्तर अवॉइड कर सकते हैं। अब मैं एक बार इस कपड़े को आपको खोल के दिखाती हूँ कि इस कपड़े की लंबाई और चौड़ाई कितनी है, क्योंकि ज़्यादातर वेलवेट के कपड़े की चौड़ाई जो होती है आम कपड़ों से ज़्यादा होती है। तो इस तरीके से खोल के इसे डबल तह में देखिए इस तरीके से बिछाने पे ये इसकी चौड़ाई है जो कि साठ इंच है और ये वाली इसकी लंबाई है जो कि 59 इंच यानी कि उनसठ इंचेस है। अब देखिए जिस तरीके से हमने इसे दो लेयर में बिछाया है, इसे इसी तरीके से बिछा रहने देंगे और यहीं पे अपने ड्रेस का ड्राफ्ट बनाएंगे। तो जैसा कि हमने शुरू में देखा था कि हमारे ड्रेस की जो टोटल लेंथ है वो 58 इंच है यानी कि अट्ठावन इंचेस। तो इसे हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, अपर पोर्शन और लोअर पोर्शन। अपर पोर्शन से यहाँ मेरा मतलब है कंधे से लेके कमर तक का एरिया और लोअर पोर्शन से मेरा मतलब है कमर से लेके आपकी टोटल लेंथ जितनी भी होगी वहाँ तक का एरिया। तो अपर पोर्शन जो है वो हम 18 इंच का निकालेंगे यानी कि 18 इंचेस, और जो लोअर पोर्शन है वो 40 इंच का। इस तरीके से हमारे जो ड्रेस की टोटल लेंथ है 18 और 40 मिला के 58 इंच हो जाएगी यानी कि अट्ठावन इंच। पहले हम यहाँ लोअर पोर्शन यानी कि कमर से लेके जो हमारी फुल लेंथ है वहाँ तक के एरिया उस एरिया की कटिंग करेंगे। तो उस एरिया में पहले हम चौड़ाई लेते हैं। चौड़ाई हम अपने अकॉर्डिंग रखेंगे, आपको जितना ज़्यादा घेरा चाहिए अपने ड्रेस का उस अकॉर्डिंग आप यहाँ इसे चौड़ाई को रख सकते हैं। मैं यहाँ 44 इंच पे एक मार्क कर रही हूँ और निशान हम इसी तरीके से लगाएंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ताकि जो ये वाला हमारा कपड़ा है ये पूरा पीस में बच गया है। इस तरीके से हमारे कपड़े की बचत होगी। अब ये करने के बाद इस तरफ से हम अपने लोअर पोर्शन का जो लेंथ है वो लेंगे। तो लेंथ हमारे पास यहाँ पे 40 इंच है लोअर पोर्शन का, तो उसमें हम एक इंच ऐड करके लेंगे क्योंकि आधा इंच ऊपर और आधा इंच नीचे सिलने में जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ इकतालीस इंच यानी कि 41 इंच पे एक निशान लगाएंगे। अब इसी इकतालीस बाय चवालीस इंच यानी कि 41 बाय 44 इंच का हम एक बॉक्स बना लेंगे और इस बॉक्स की इस तरीके से देखिए ये कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारे लोअर पोर्शन की कटिंग हो चुकी। अब इसके अलावा हम इसमें कुछ नहीं करेंगे। अब यहाँ नीचे की तरफ हमारे पास ये वाला जो कपड़ा बचा है यहाँ पे 27 इंच पे मैं यहाँ एक मार्क कर रही हूँ यानी कि 27 इंच। ये हमने अपने बस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग लिया है। अपर पोर्शन पे जो हमारा बस्ट का मार्क है उसके अकॉर्डिंग हम इसे लेंगे। फिलहाल के लिए हम इसे साइड में रखेंगे। और देखिए ये वाला जो कपड़ा है यहाँ पे अगर आप अपने ड्रेस में स्लीव्स लगाना चाहते हो तो स्लीव निकाल सकते हैं यहाँ से, या फिर ये आपका पूरा कपड़ा बच के आएगा।
तो अभी जो हमारे ये वाले दो पीस निकले, यहाँ पे हम अपने अपर पोर्शन की कटिंग करेंगे। तो इसे इस तरीके से बिछा के, इस तरीके से सीधी साइड अंदर की तरफ, उल्टी साइड ऊपर की तरफ, इस तरीके से बिछा के ये चार लेयर हमारे पास आ जाएंगी और इस पर हम अपर पोर्शन का ड्राफ्ट लगाएंगे। अगर आप अस्तर नहीं काटना चाहते हैं तो, लेकिन मैं इसमें अस्तर लगाऊंगी इसलिए मैं अपना ड्राफ्ट अस्तर पे बना रही हूँ। अगर आप अस्तर नहीं लगाना चाहते तो सेम ड्राफ्ट आप उसी पीस पे बना लेंगे। तो देखिए ये इस तरीके से मेरा अस्तर है, इसे मैं इस तरीके से बिछाऊंगी डबल फोल्ड में। इस तरीके से बिछाने पे देखिए जो आपकी तरफ है ये कपड़े की ओपन साइड है और जो मेरी तरफ है ये क्लोज साइड है। तो ये जो क्लोज साइड है यहाँ से मैं अपने अपर पोर्शन का ड्राफ्ट बनाना शुरू करूँगी। तो देखिए यहाँ पे हमारे अपर पोर्शन की जो लंबाई है यानी कि कंधे से लेकर कमर तक का एरिया, उसकी लंबाई हमने 18 इंच तैयार रखनी है। तो 18 इंच में एक इंच ऐड करके हम लेंगे क्योंकि आधा इंच ऊपर आधा इंच नीचे सिलने में जाएगा, तो 19 इंच पे हम यहाँ पे एक मार्क करेंगे।
और यहाँ से भी 19 इंच पे एक निशान लगा लेंगे। और ये जो हमारे पास निशान आए यहाँ पे हम अपना शोल्डर लेंगे। शोल्डर यानी कि तीरा हम हमेशा पीछे के गले के अकॉर्डिंग लेते हैं। तो पीछे गला यहाँ पे मेरा बहुत छोटा है, ढाई इंच हमारा गला है पीछे का, तो इसीलिए तीरा यहाँ पे हम आठ इंच लेंगे। तो आठ इंच पे मैं यहाँ निशान लगा रही हूँ और यहाँ से निशान को मिलाते हुए सीधी लाइन लगा लेंगे। अब यहाँ से नीचे की तरफ आठ इंच पे एक निशान लगाएंगे, ये हमारा मोढा होगा और उतना ही निशान इस तरीके से लगा के आठ बाय आठ इंच का हम एक बॉक्स बना लेंगे। अब ये वाली जो लाइन है यहाँ से अंदर की तरफ इस तरीके से हम यहाँ छाती का निशान लगाएंगे। तो देखिए छाती हमारे पास बयालीस इंच है, तो बयालीस इंच में हम चार इंच की लूजिंग देंगे, चार इंच हम इसमें प्लस करेंगे जिससे कि छियालीस इंच आ जाएगा। अब छियालीस का चौथा हिस्सा साढ़े ग्यारह, तो साढ़े ग्यारह इंच पे हम यहाँ एक मार्क कर लेंगे और इस लाइन को इस तरीके से आगे की तरफ बढ़ा देंगे और यहाँ से आगे की तरफ अपना कटिंग का निशान लगाएंगे जो कि आप डेढ़ या दो इंच रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ दो इंच रख रही हूँ तो दो इंच पे ये मेरा निशान आ गया। तो इस तरीके से हमारा सिलाई का निशान है और ये कटिंग का। अब हम मोढे की गोलाई देंगे तो उसके लिए देखिए जो सिलाई वाला निशान है वहाँ से लेके ये वाला एरिया हमारा जितना भी होगा उससे इस तरीके से आधा कर देंगे और जितना भी आएगा इस कॉर्नर से इस तरीके से तिरछा निशान लगा लेंगे और इस निशान से होते हुए इस तरीके से गोलाई दे देंगे।
तो ये तो हो गई हमारे पीछे के मोढे गोलाई। अब यहाँ पे हम गले की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो गला देखिए मुझे काफ़ी ब्रॉड चाहिए, इसलिए मैं यहाँ साढ़े पाँच इंच गले की चौड़ाई लूँगी। तो साढ़े पाँच इंच पे मैं यहाँ एक निशान लगा लूँगी।
और यहाँ से नीचे की तरफ, क्योंकि मेरा गला काफ़ी छोटा है 2.5 इंच, तो ये गलती से मैंने आगे गले का निशान लगा दिया था तो उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। लेकिन पीछे का गला ये देखिए 2.5 इंच यानी कि ढाई इंच पे यहाँ पे मैं निशान लगाऊंगी और उतना ही ढाई इंच इस तरफ से भी निशान लगा के इस तरीके से इसे बॉक्स बना लूँगी और इसे गोलाई दे दूँगी। तो ये आ गया हमारा पीछे का गला। अब देखिए ये जो हमारे पास टोटल जितना भी आया साढ़े तेरह इंच, उतना ही यहाँ पे साढ़े तेरह इंच लेके इस तरीके से डायरेक्ट निशान लगा देंगे सीधा, क्योंकि हमें कमर का निशान मैंने इसलिए नहीं दिया क्योंकि यहाँ पे हम प्लीट्स देंगे और प्लीट्स देने के बाद हम कमर का निशान लगाएंगे। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
कुछ भी ऐसा जो मैं आपको नहीं समझा पाऊँ तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे एक बार ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं और भी आसान तरीके से या फिर अच्छे से आपको अपनी बात समझा पाऊँ। तो ये आ गया हमारे अपर पोर्शन का पीछे का हिस्सा। अब हम आगे का हिस्सा निकालते हैं, मतलब जहाँ हमारा आगे गला कटिंग होगा तो उसे हम इस तरीके से बिछाएंगे। इस तरीके से बिछाने पे हमारे कपड़े की बचत होगी।
अब ये जहाँ भी एडजस्ट होगा वहाँ पे हम इसे एडजस्ट कर लेंगे। और देखिए यहाँ पे हम हुक और आई पट्टी देंगे जो हमारा अगला पल्ला है वहाँ पे, लेकिन उसके लिए एक्स्ट्रा कपड़ा हमें छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। हम इसे पूरी तरह आगे की तरफ सरका के लेंगे। आप चाहें तो हुक और आइज़ की जगह कोई फैंसी चेन भी लगा सकते हैं।
अब यहाँ गले को छोड़ के बाकी का निशान हम जैसे है वैसे ही लगा लेंगे।
ये देखिए यहाँ तक। अब इस कपड़े को हम हटा लेते हैं।
अब ये जो हमारे गले की चौड़ाई आई थी साढ़े पाँच इंच, उतना ही साढ़े पाँच इंच यहाँ नीचे पे भी निशान लगा लेंगे और इन निशानों को इस तरीके से मिला के एक सीधी लाइन लगा लेंगे। अब इस निशान पे नीचे की तरफ साढ़े पाँच इंच पे एक निशान लगाएंगे और इस निशान को हम कंटिन्यू करेंगे आगे तक, सीधा कर लेंगे इसे। और यहाँ से नीचे की तरफ आगे की गले की लंबाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मेरा आगे का गला आठ इंच है, तो आठ इंच पे निशान लगा के इस तरीके से इसे तिरछा मिला लेंगे। तो ये हो गया आगे के गले का निशान। अब ये देखिए ये वाली जो गोलाई है हमारे पीछे के मोटे गोलाई का निशान है। तो आगे की गोलाई का निशान देने के लिए देखिए हम क्या करेंगे, ये देखिए हमारा जो शोल्डर हमने आठ इंच लिया था उतना ही आठ इंच यहाँ पे निशान लेके इसे इस तरीके से हम मिला लेंगे और यहाँ से ऊपर की तरफ भी इसे इस तरीके से सीधा कर लेंगे। अब इस निशान की हेल्प से हम आगे की मोटी की गोलाई का निशान लगाएंगे। तो देखिए ये जितना भी आया आठ इंच, इसका हमने आधा किया, यहाँ निशान लगाया और इस निशान पे अंदर की तरफ आधा इंच पे एक निशान लगा लिया और फिर इस निशान से होते हुए इस तरीके से गोलाई दे दी। ये यहाँ तक हम गोलाई देंगे। ये जो हमारा साढ़े ग्यारह इंच छाती का निशान आएगा यहाँ तक, और यहाँ से ऊपर की तरफ इस तरीके से मिला देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए जो ये वाला निशान है ये हमारे आगे के मोटे वाला, यहाँ पे हम कटिंग करेंगे और इस तरीके से ये हमारे आगे का पल्ला कट गया। अब यहाँ पे हम प्लीट्स का निशान देंगे। तो देखिए उसके लिए यहाँ से अंदर की तरफ साढ़े चार इंच पे एक मार्क करेंगे और यहाँ पे कट लगा देंगे ताकि दोनों पीसेस पे निशान आ जाएं। अब यहाँ से नीचे की तरफ साढ़े ग्यारह इंच पे हम टक्स पॉइंट देंगे और जितना ये हमने लिया साढ़े चार इंच उतना ही यहाँ पे लेके ये निशान लगा लेंगे। अब ये जो प्लस का मार्क हमारे पास आया ये हमारा टक्स पॉइंट होगा। अब यहाँ से नीचे की तरफ पौने दो या दो इंच पे हम एक निशान लगा लेंगे और इस निशान को नीचे से इस तरीके से सीधा मिला देंगे। अब इस लाइन पे हम प्लीट देंगे तो इस लाइन के दोनों तरफ आधा आधा इंच कपड़ा लेते हुए इस तरीके से तिरछा मिला देंगे और ये हमारी प्लीट का निशान आ गया। अब सेम निशान को हम दूसरे पीस पे भी उतार लेंगे। तो इस तरीके से बिछा के एक पर एक अच्छे से बिछा के हम इसे थपथपा लेंगे, जिससे कि ये वाला निशान दूसरे पीस पे भी आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से हमारी आगे की पल्ले की प्लेट हो गई। अब अपने इन पीसेस को हम मेन फैब्रिक पे बिछा के काट लेंगे। ये पीस, ये देखिए ये वाले पीस जो आपको याद होगा हमने काटा था अपर पोर्शन की कटिंग के लिए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसे कट कर लिया है। ये हमारा मेन फैब्रिक और ये आ गया हमारा अस्तर, ये आगे का पल्ला हो गया। और ये देखिए पीछे वाले अस्तर को भी हमने मेन फैब्रिक पे बिछा के काट लिया है। अब यहाँ पे हम पीछे वाले पल्ले पे भी प्लेट का निशान देंगे। तो यहाँ से अंदर की तरफ साढ़े चार इंच पे एक निशान लगाएंगे और यहाँ से ऊपर की तरफ लगभग सात इंच पे एक निशान लगा के सीधी लाइन लगा लेंगे। और इस सीधी लाइन के आधा इंच इस तरफ और आधा इंच इस तरफ इस तरीके से तिरछा निशान लगा लेंगे और ये हमारी प्लेट होगी। इस तरीके से ये हमारी ड्रेस की कटिंग हो चुकी। मैंने बाजू की कटिंग इस वीडियो में नहीं बताई है क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही थी। अब हम इसकी सिलाई करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले हमने अपर पोर्शन का पीछे वाला हिस्सा ले लिया है जिस पर हमने पिछले गले कटिंग की थी। तो ये देखिए मेन फैब्रिक की सीधी साइड ऊपर की तरफ है और इस पे हम अपने अस्तर को रखेंगे इस तरीके से और बराबर करके ये जो हमारे गले की गोलाई है यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे हम छोटे-छोटे कट देंगे पूरी गोलाई पे। ध्यान रखेंगे कि ये कट हमारी सिलाई को टच ना करें। ये देखिए इस तरीके से हमने कट लगा लिए हैं। अब इस तरीके से हम अपने अस्तर को पलटेंगे और अस्तर के किनारे किनारे पे यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। और देखिए ध्यान रखेंगे कि ये वाला जो हमारा कपड़ा है ये इस तरीके से अस्तर की तरफ ही आए। पूरी गोलाई पे हम इस कपड़े को मेन फैब्रिक की तरफ नहीं जाने देंगे, अस्तर की तरफ ही इसे रखेंगे और यहाँ किनारे पे सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से ये सिलाई लगाने पे हमारा जो अस्तर है वो अंदर की तरफ बहुत ही आसानी से पलट जाएगा और हमारे गले पे एक अच्छी फिनिशिंग आएगी।
तो ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब देखिए इस तरीके से ये हमारा गला आ जाएगा।
अब यहाँ तीरे से फिर मोढे पे और फिर ये नीचे चारों तरफ यानी कि मेन फैब्रिक और अस्तर को हम आपस में जोड़ लेंगे, चारों तरफ से सिल लेंगे। आप चाहे तो हाथ से भी कच्चा करके इसे आपस में जोड़ सकते हैं। अब बारी आती है अपर पोर्शन के आगे वाले हिस्से की। तो इसका हम एक पीस ले लेंगे, इसे इस तरीके से अस्तर पे रखेंगे और ध्यान रखेंगे कि जो मेन फैब्रिक की सीधी साइड है वो नीचे की तरफ है और जो ऊपर की तरफ आप देख रहे हैं ये कपड़े की उल्टी साइड है। अब इस तरीके से बिछा के यहाँ गले पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब यहाँ हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे जैसा कि हमने पिछले वाले गले पे किया था। ध्यान रखेंगे कि सिलाई को ये कट ना छुएं। ये कट लगने के बाद हम फिर से जैसे हमने पिछले वाले गले पे किया था इस वाले कपड़े को अस्तर की तरफ रख के और यहाँ किनारे पे सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई में अस्तर पे लगानी है एकदम किनारे किनारे पे। ये यहाँ कॉर्नर पे भी हम ध्यान रखेंगे कि जो हमारा अंदर वाला कपड़ा है वो अस्तर की तरफ ही रहे, मेन फैब्रिक की तरफ ना आए। और इस तरीके से इसे पूरा सिल लेंगे। अब ये देखिए इस तरीके से इजीली पलट जाएगा। और अब हम अपनी पूरी सिलाई को कंटिन्यू करेंगे, मतलब अस्तर को मेन फैब्रिक के साथ चिपका देंगे।
वैसे तो मेरी कोशिश रहती है कि मैं बहुत ही आसान तरीके से और हर एक डिटेल आपके साथ शेयर करूँ, लेकिन फिर भी कमियाँ रह जाती हैं, तो उन कमियों को एक बार मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी कि उन कमियों को पूरा करूँ। और वीडियो अच्छी लगने पे प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ये देखिए, यहाँ से गले को सेट करते हुए इस तरीके से हम अपने अस्तर को मेन फैब्रिक के साथ सिल लेंगे। और इसी तरीके से अपने दूसरे वाले हिस्से को भी, मतलब अपने दूसरे साइड वाले पल्ले को भी तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने दोनों पीसेस को तैयार कर लिया है। ये देखिए, इस तरीके से आ गया। अब ये जो हमने प्लेट का मार्क किया था, इन प्लेट्स को हम दे देंगे। ये देखिए, इस तरीके से आ जाएगा और दूसरी साइड भी हम इस प्लेट को दे देंगे। तो ये हो गया। अब अपने पिछले पल्ले पे भी हमारा, हमने जहाँ पीछे गला काटा है उस पल्ले पे ये वाले प्लीट का जो हमने निशान दिया था, इस प्लीट को हम इस तरीके से मार्कर से एक बार गाढ़ा कर लेंगे और इस तरीके से फिर थपथपा के ले लेंगे, जिससे कि दूसरी साइड भी निशान आ जाएगा। ये देखिए, अब इन प्लीट्स को हम दे देंगे। अब देखिए, ये जो हमारा आगे वाला पल्ला है इसे हम इस तरीके से रख लेंगे। देखिए, कपड़े की सीधी साइड जो ऊपर की तरफ हम रखी है। अब देखिए, ये मेरा दायां हाथ है और ये बायां, यानी कि ये मेरा राइट हैंड साइड है और ये लेफ्ट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड हम हुक पट्टी लगाएंगे और राइट हैंड साइड आई पट्टी। तो उसके लिए देखिए, मैंने ये दो पट्टियां काट ली हैं, एक पट्टी की लगभग डेढ़ इंच चौड़ी और दूसरी चार इंच। अब इस वाली पट्टी को हम इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड रखेंगे और इस वाली को राइट हैंड साइड। और हाँ, ये जो लेफ़्ट हैंड साइड वाली पट्टी है यानी कि आई पट्टी, इसे वैसे तो उल्टी तरफ से रख के सिला जाता है और सीधी तरफ पलटा जाता है, लेकिन मैं इसे सीधी तरफ से ही सिलूँगी और फिर उल्टी तरफ पलटूंगी। आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। और इस पट्टी को यहाँ ऊपर से आधा आधा इंच कम से कम एक्स्ट्रा छोड़ेंगे। ये देखिए, दूसरी साइड भी इस तरीके से एक्स्ट्रा छोड़ते हुए हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, सिलाई लगाने के बाद हम इसे नाखून से इस तरीके से प्रेस करेंगे और ध्यान रखेंगे कि ये वाला जो कपड़ा है इस तरीके से अस्तर की तरफ ही रहे। और फिर यहाँ पे नाखूनों से इसे प्रेस करेंगे और फिर इस तरीके से सेट करते हुए, ये देखिए, इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ सिलाई लगा लेंगे।
और यहाँ गले के पास पहुँच के देखिए इस तरीके से जो ज़्यादा एक्स्ट्रा कपड़ा उसे हम काट लेंगे और आधा इंच कपड़ा ही एक्स्ट्रा रखेंगे। और फिर देखिए उसे किस तरीके से फोल्ड करना है। इस तरीके से हमने फोल्ड किया और फिर कुछ इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पे फिनिशिंग दे के सिलाई लगा लेंगे।
अब आई पट्टी को भी सिल लेते हैं।
तो इसे भी यहाँ पे इस तरीके से सिलेंगे और यहाँ ऊपर की तरफ पहुँच के देखिए आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा मैंने रखते हुए लिया और इस तरीके से इसे फोल्ड करके सिला। ये देखिए इस तरीके से आ गया। अब देखिए ये वाला जो कपड़ा है इसे पट्टी की तरफ रख के इस तरीके से लेके नाखूनों से प्रेस करेंगे और फिर इस तरीके से फोल्ड करते हुए देखिए इस तरीके से हम इसे सिल लेंगे।
ये देखिए इस तरीके से ये आ जाएगा। अब एक पैर का दूरी पे, मतलब थोड़ी सी दो पॉइंट की दूरी पे एक और सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारी हुक पट्टी और आई पट्टी लग चुकी है इस तरीके से। अब इसे हम एक के ऊपर एक इस तरीके से चढ़ाएंगे और यहाँ से बराबर करते हुए यहाँ नीचे की तरफ इस एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ही हमने सिलाई लगा ली। ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसे हम कट कर देंगे। ये देखिए ये इस तरीके से आ गया। अब इसमें हमें एक काम और करना है। ये देखिए अपने पिछले पल्ले को इस तरीके से बराबर करके बिछा लेंगे और इसी के ऊपर ये आगे का पल्ला भी इस तरीके से बराबर करके बिछा लेंगे। एक पर एक हमें बिछाना है अच्छे तरीके से बराबर करके। अब देखिए यहाँ से ऊपर की तरफ हम डेढ़ इंच पे एक मार्क करेंगे और यहाँ पे अपनी कमर का निशान लगाएंगे। तो देखिए हमारे पास कमर यहाँ पे अठतीस इंच है, तो अठतीस में हम दो इंच की लूजिंग देंगे जिससे कि ये चालीस इंच हो जाएगा। तो चालीस का चौथा हिस्सा दस, तो दस इंच पे हम यहाँ पे एक निशान लगाएंगे। अब इस दस इंच वाले एरिया का हम आधा करेंगे और यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे और इस निशान को इस डेढ़ इंच वाले निशान से इस तरीके से तिरछा मिला लेंगे और फिर काट लेंगे। ये कटिंग हमें ज़रूर करनी चाहिए, इस कटिंग से हमारे अपर पोर्शन को एक अच्छी शेप मिलेगी।
अब एक पीस को हम हटा लेते हैं और देखिए ये हमारा पीछे वाला पल्ला है, तो इसका हम आधा करेंगे और यहाँ बीच में एक निशान लगा लेंगे। ये देखिए ये वाला हमारा निशान आया बीच का। और ये जो हमने लोअर पोर्शन की कटिंग की थी, यानी कि कमर से लेके अपनी फुल लेंथ तक का एरिया, इसका भी इस तरीके से आधा कर लेंगे और यहाँ बीच में एक निशान लगा लेंगे। अब देखिए इन दोनों निशानों को मिलाते हुए आपस में हम यहाँ पे प्लीट्स देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे बॉक्स प्लीट बनानी है। ये देखिए इस तरफ और ये दूसरी तरफ, तो कुछ इस तरीके से हम इन प्लीट्स को एडजस्ट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारी प्लीट्स एडजस्ट हो गई हैं और इन्हें हम हाथ से कच्चा कर लेंगे या फिर आप पिन लगा के लीजिएगा।
अब हम इसे अपने अपर पोर्शन के साथ जोड़ेंगे, तो उसके लिए देखिए हम इस तरीके से इसे रखेंगे। ये देखिए सीधी साइड जो है वो अंदर की तरफ आमने सामने होगी, इसका हम ध्यान रखेंगे और फिर यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है और इसी तरीके से हमने ये आगे वाले पल्ले को भी तैयार कर लिया है। ये देखिए अब अपने आगे वाले पल्ले और पीछे वाले पल्ले को हम आपस में सिलेंगे, आपस में जोड़ेंगे। तो उसके लिए देखिए इन दोनों पीसेस को हम इस तरीके से रखेंगे कि सीधी साइड जो है वो अंदर की तरफ आमने सामने रहें और इस तरीके से रखते हुए इनके तीरों को यानी कि इनके कंधों को यहाँ से आपस में सिल लेंगे। अब हम अपनी ड्रेस की फिटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ निशान लगा लेंगे और इन निशानों पे सिलाई लगा लेंगे पूरा नीचे तक।
और इसमें मैंने बाजू को भी अटैच कर लिया है, जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि मैं बाजू लगाना इस वीडियो में नहीं बता रही हूँ।
और ये देखिए यहाँ पे मैंने हुक आइज़ भी बना लिए हैं। आप चाहें तो इसकी जगह कोई फैंसी चेन भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था।
तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारी ड्रेस बन के आई है। आप इसे फ्लो लेंथ गाउन कह लीजिए या फिर इस ड्रेस के साथ आप खुद को एक वेस्टर्न लुक भी दे सकते हैं। तो इस तरीके से ये ड्रेस बनने के बाद बहुत अच्छी लगती है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फुल मेथड के साथ मैंने आपको ये वीडियो एक्सप्लेन की है। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो प्लीज़ इस पर लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you and bye.